Good evening to all of you. आज मैं आपको जो यहाँ पे कुछ और साइंटिस्ट कराऊंगा और उनके द्वारा जो डिस्कवरी की गई है, किसके ऊपर जो वर्क किया गया है, वो आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो चलते हैं, biology से रिलेटेड है। डीवराइस, डीवराइस की बात करते हैं तो जो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग हाइपोथेसिस है वो गिवन दी थी, दी गई थी डीवराइस के द्वारा। उसी तरह से अगर कर्टिस की अगर बात करते हैं तो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग हाइपोथेसिस के ऊपर जाओ वापस से स्टडी करने वाला कौन था, वो कर्टिस था। ठीक है, कि पहले जाओ साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग हाइपोथेसिस जो गिवन थी डीवराइस के द्वारा, लेकिन उसके बाद जो वर्क करने वाला उसके ऊपर कौन था, वो कर्टिस था। ठीक है, ये क्वेश्चन आपको आता है। अब देखिएगा मंच की अगर बात करें तो ये देखो प्रपोज करता है mass flow hypothesis. Mass flow hypothesis को ये प्रपोज जो करता है। उसी तरह से याद रखेंगे कि जो मास फ्लो हाइपोथेसिस जो है वो देता कौन है, वो है क्राफ्ट्स। क्राफ्ट्स जो मास फ्लो हाइपोथेसिस को जो है वो देता है। ठीक है, एंड देखिएगा नाहर एंड सैक्समैन की अगर बात करूं तो याद रखेंगे कि सिंगल आयन चैनल थ्योरी जो आपका कौन देता है, नाहर एंड सैक्समैन। ठीक है, तो सिंगल आयन चेन थ्योरी किसके द्वारा दी गई, दी गई है, नाहर एंड सैक्समैन के द्वारा। उसी तरह से हिल्मो एंड क्रैमर की अगर बात करें तो मास फ्लो मेथड जो मास फ्लो मेथड कौन देता है, हिल्मो एंड क्रैमर। पहले इसके ऊपर हिल्मो वर्क करता है, लेकिन उसके बाद जाओ क्रैमर जाओ यहाँ पे वर्क जाओ करता है। ठीक है, उसी तरह से याद रखो एक डोनान इक्विलिब्रियम आता है, वो डोनान इक्विलिब्रियम कौन देता है, एफ जी डोनान देता है। ठीक है, अगर आप HPPGT का पिछला हो जाओ biology का क्वेश्चन पेपर उठाएंगे तो उसमें आपको जाओ टू टू थ्री जो क्वेश्चन है वो डिस्कवरी से रिलेटेड जो दिए हुए हैं, तो आपके ये इंपॉर्टेंट है, पूरा का पूरा जो लास्ट तक देखेगा। इससे पहले भी मैंने biology के काफ़ी सारे लेक्चर्स लिए हैं, तो ज़रूर जो आप, आ, ज़रूर देखेगा उसको, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला है पूरी की पूरी biology प्लेलिस्ट का। ठीक है, और नोट्स अगर आपको चाहिए biology के तो shubham gk trick application को डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो वहाँ पे आपको जाओ नोट्स आपको biology के अवेलेबल हो जाएंगे, जो कि आपको HPTET, HPTGT और HPPGT qualify करने में जो काफ़ी मदद जो करेंगे। अब देखिएगा अगर बात करते हैं डोनन इक्विलिब्रियम की, तो याद रखना है वो एफ जी डोनन के द्वारा जो दिया गया है। उसी तरह से देखो Janney and Overstreet, Janney and Overstreet जो आयनिक एक्सचेंज थ्योरी देते हैं। कौन दे, कौन देता है ionic exchange theory? Janney and Overstreet. उसी तरह से लंडेगार्ड एंड बर्स्ट्रॉम जो साइटोक्रोम पंप थ्योरी जो देते हैं। ठीक है, लंडेगार्ड एंड बर्स्ट्रॉम जो साइटोक्रोम पंप थ्योरी जो देते हैं। अब देखिएगा कैरियर कंसेप्ट की अगर बात करूँ तो होनर्ट कैरियर कंसेप्ट की थ्योरी देते हैं। उसी तरह से लेसिथिन कंसेप्ट जो बेनेट एंड क्लार्क जो देते हैं। अब देखिए law of limiting factors very very important है, ब्लैकमैन्स लॉ जिसको बोलते हैं आप। तो law of limiting limiting factor कौन देता है? ब्लैकमैन देता है। कौन देता है? ब्लैकमैन देता है। और देखिए जो क्लोरोफिल के स्ट्रक्चर को स्टडी करते हैं उनका नाम है विलस्टेटर, स्टॉल एंड फिस्चर, ठीक है। तो विलस्टेटर, स्टॉल एंड फिस्चर जाओ स्टडी करते हैं क्लोरोफिल के स्ट्रक्चर को। अब देखिएगा फोटोफॉस्फोराइलेशन की जाओ स्टडी कौन करता है, डिस्कवरी कौन करता है? आर्नोन, एलन एंड वाटले, ठीक है। और देखो जो फोटो फोटोफॉस्फोराइलेशन की जाओ आगे की जो स्टेजेस है उसके ऊपर स्टडी कौन करता है? आर्नोन, ठीक है। तो डिस्कवर किया गया आर्नोन, एलन एंड वाटले के द्वारा, और उसके बाद फेजेस जो निकालता है इसके वो कौन है? आर्नोन। अब देखिएगा जो रेड ड्रॉप मैकेनिज्म है, रेड ड्रॉप जो डिस्कवरी है वो किसके द्वारा की गई थी? आर एमर्सन के द्वारा जो की गई थी। उसी तरह से देखो एमर्सन इफेक्ट, ठीक है, एमर्सन इफेक्ट जिसको हम क्या बोलते हैं? फोटोसिंथेसिस एनहांसमेंट, वो किसके द्वारा दिया गया था? एमर्सन, चैल्मर्स एंड सिडरस्ट्रैंड के द्वारा दिया गया था, ठीक है, इसको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पे आगे है आर्नोन, इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि जाओ जो फोटोफॉस्फोराइलेशन की जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स थे या फेजेस थे उसकी डिस्कवरी कौन करता है? आर्नोन जाओ करता है। अब देखिए पीटर मिशेल की अगर बात करें तो प्रपोज करते हैं ये chemiosmotic theory of ATP synthesis. तो केमी ऑस्मोटिक थ्योरी जाओ किसके द्वारा ली दी गई थी? पीटर मिशेल के द्वारा जाओ दी गई थी। उसी तरह से आप देखेंगे हैच एंड स्लैक पाथवे, तो इसको बोलते हैं आप सी फोर पाथवे भी इसको बोलते हैं। तो सी फोर साइकिल जाओ किसके द्वारा दी गई थी आपकी? हैच एंड स्लैक के द्वारा दी गई थी। उसी तरह से देखो स्कीम ऑफ लाइट रिएक्शन, तो हिल एंड बेंडाल जाओ उस स्कीम ऑफ लाइट रिएक्शन को प्रपोज करने वाले हैं। एक आपको और याद रखना है, सी थ्री साइकिल की अगर बात करें तो जाओ कैल्विन क्लीन के द्वारा जाओ सी थ्री साइकिल जाओ दी गई थी। तो आज की वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चंस थे, तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही है। जय हिंद।